हेलो फ्रेंड्स, एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है, what is a contract of indemnity, explain the essential elements, explain the rights of indemnifier and indemnity holder. अगर ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो कम से कम ये 10 मार्क्स का आता है और 10 से 20 मार्क्स तक किसी भी मार्किंग के अंदर ये आ जाता है। तो इसके ऊपर डिटेल से डिस्कस करते हैं। मैं आपको इसके अंदर पूरी अंडरस्टैंडिंग दूंगा, उसके बाद जो डिटेल से आप इसका आंसर करेंगे आप अपनी लैंग्वेज में उसको कर लेना। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि Indemnity Contract क्या होता है। ये एक स्पेशल कैटेगरी का कॉन्ट्रैक्ट होता है। इस कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है कि एक थर्ड पर्सन आकर वो अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेता है कि अगर किसी भी प्रकार का कोई लॉस होता है, किसी अदर पर्सन के लॉस को अपने ऊपर ले लेते हैं, वो Indemnity Contract होता है। मैं एग्जाम्पल से आपको बताता हूँ। दो पार्टियां हैं, एक मिस्टर ए, एक मिस्टर बी। इन दोनों के बीच में एग्रीमेंट होता है कि ए हर महीने गुड्स सेल करेगा। किसको सेल करेगा? बी को सेल करेगा। हर महीने सपोज 2 लाख रुपीज का गुड्स है वो सेल करेगा। अब हो सकता है ए सेल करने के लिए तैयार है लेकिन बी, बी उसको बाय नहीं करता है, खरीदने के लिए मना कर देते हैं, या और कोई डिफरेंट सिचुएशन हो सकती है कि ए सप्लाई नहीं कर पाता है उसको, यानी बी को सप्लाई नहीं कर पाता है। तो हो सकता है बी है, बी को वो कंपनसेशन देगा, उसको कोई भी क्षति होती है, कोई लॉस होता है, उसको कंपनसेट करेगा। कोई भी सिचुएशन हो सक-, हो सकती है। तो उस कंडीशन में क्या होगा, एक थर्ड पर्सन मान लीजिए सी है, वो ए से एग्रीमेंट करते हैं कि इस कॉन्ट्रैक्ट में, कौन से कॉन्ट्रैक्ट में, जो ए और बी के अंदर हुआ है कि वो ए रेगुलर बेसिस पर बी को गुड्स सेल करेगा, उस कॉन्ट्रैक्ट में किसी भी वजह से अगर ए को लॉस होता है तो उस लॉस की को कंपनसेट करने के लिए अपने ऊपर वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेता है। तो इस टाइप के जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो Indemnity Contract में आते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ, इंश्योरेंस कंपनी के जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो क्या होते हैं, Indemnity Contract टाइप के होते हैं। इंश्योरेंस में क्या होता है, मैं इंश्योरेंस के अंदर एक बात क्लियर कर देता हूँ, जो Life Insurance है, Life Insurance या मेडिक्लेम, मेडिकल, मेडिक्लेम इंश्योरेंस है, उन दो इंश्योरेंस को छोड़कर बाकी जो इंश्योरेंस है वो Indemnity Contract के अंदर में कवर होते हैं। जैसे अब इंश्योरेंस है, आपका क्या कॉन्ट्रैक्ट होता है, मान लीजिए एक गाड़ी का इंश्योरेंस करवाते हैं, आप हैं मिस्टर ए, ए के पास कार है, उसने एक ए बी सी कंपनी है, ये इंश्योरेंस कंपनी है, इससे अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस करवा लेती है। ए बी सी कंपनी से किस, कौन करवाता है? ए करवाता है। अब सपोज अगर मान लो इस गाड़ी के अंदर लॉस हो जाता है, कोई भी इसका एक्सीडेंट हो जाता है या गाड़ी इसकी चोरी हो जाती है, रात को ए सो रहे, उसके गली के अंदर उसकी गाड़ी खड़ी है, कोई चोर उठा कर ले गया तो उसको लॉस हो गया ए को। लॉस किसकी वजह से हुआ? ए की वजह से तो हुआ नहीं, लेकिन जो लॉस हुआ है वो उसको कंपनसेट कौन करेगा? वो करेगा ए बी सी कंपनी, जो इंश्योरेंस कंपनी है वो ए को गाड़ी की जो वैल्यू है वो पे कर देगी। सेकंड सिचुएशन ये हो सकती है कि एक गाड़ी चला रहे, उसने गाड़ी कहीं भी टक्कर मार दी, उसको लॉस हुआ। लॉस किसकी वजह से हुआ? ए की वजह से हुआ, यानी जिसने कॉन्ट्रैक्ट किया है उसकी खुद की वजह से लॉस हुआ है। उसने लापरवाही से गाड़ी चलाई, गाड़ी को टक्कर मार दी, उसको लॉस हुआ, तो वो कंपनसेशन कौन देगा उसका? वो देगा एबीसी एंड कंपनी, यानी थर्ड पार्टी उस लॉस को कंपनसेट करेगी। बेशक उसका जो लॉस हुआ है वो उस पार्टी की खुद की वजह से हुआ है, गाड़ी उसने टक्कर मार दी तो उसकी खुद की वजह से उसका लॉस हुआ है, या इसकी गलती के बिना और किसी थर्ड पार्टी की वजह से अगर लॉस होता है तो बहुत कंडीशन के अंदर जो लॉस होता है वो इंश्योरेंस कंपनी है वो इसको कंपनसेट करेगी। तो इस टाइप के जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो, वो Indemnity Contract होते हैं। अब जैसे फायर एक्सीडेंट होता है कि गोडाउन के अंदर फायर एक्सीडेंट हो गया, गुड्स है वो सारा ख़त्म हो गया, तो उस कंडीशन में क्या होगा? इंश्योरेंस कंपनी है वो रिस्पेक्टिव पार्टी है, जो लॉस जिसने सफ़र किया है, जिसका माल जल गया है, उसको लॉस का कंपनसेशन देगी। ठीक है। अब इस कॉन्ट्रैक्ट का पर्पज क्या होता है? जो Indemnity Contract होते हैं इनका पर्पज क्या होता है? इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान रखना। इसका इंटेंशन क्या होता है? दो, जो Indemnity Contract होता है उसका, उसका ये होता है कि जो पार्टी लॉस सफ़र करती है या जो जिस पार्टी का लॉस होता है उस पार्टी को as it is financial situation में स्टैंड करना, ये पर्पज होता है। ठीक है। मान लीजिए एक ए है, ए के गोडाउन के अंदर 50 लाख रुपीज़ का गुड्स रखा था, फायर एक्सीडेंट हो गया, सारा माल खत्म हो गया। अब उस कंडीशन में क्या होगा? ए का तो लाइफ खत्म हो गया यहाँ पर, ठीक है, क्यों इतना बड़ा लॉस हो सकता है वो सफ़र नहीं कर पाए और कोई उसके रिसोर्सेज नहीं है, तो ये ख़त्म हो सकती है, इसकी लाइफ ही ख़त्म हो गई एक टाइप से, इतना बड़ा लॉस हो गया इसके लिए। तो उस कंडीशन में इंश्योरेंस या जो Indemnity Contract के अंदर जो वो इंश्योरेंस करवाएगा तो उसका पर्पज़ क्या है कि इनकेस अगर 50 लाख रुपीज़ का उसका लॉस हुआ है तो इंश्योरेंस कंपनी है वो उसको 50 लाख रुपीज़ पे करके उसको जो फाइनेंशियल पोजीशन जो एक्सीडेंट से पहले थी एज it is उसको स्टैंड करना, इसका ये पर्पज़ होता है।
ताकि ये अपनी जो लाइफ है आगे सुचारू रूप से चला सके। तो ये Indemnity Contract होता है और इसका पर्पज होता है कि उसकी जो लाइफ स्टाइल है या जो उसका जो लॉस हुआ उससे पहले जो सिचुएशन थी financial situation as it is उस पर उसको वहाँ पर स्टैंड करना होता है। अब इसकी जो लैंग्वेज देखते हैं कि इसको अगर मान लो लिखते हैं एग्जाम में तो कैसे लिखेंगे इसको। A contract by which one party promises to save the other from loss caused to him by the conduct of the promisor himself or by the conduct of any other person is called contract of indemnity. इस टाइप से इसको हम लिख सकते हैं। एग्जाम्पल जो अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया एग्जाम्पल है, A promises to deliver certain goods to B for rupees 2 lakh every month. C comes in and promises to indemnify B's losses if A fails to deliver the goods. This is how B and C will enter into contractual obligation of indemnity. ये एग्जाम्पल हम इस टाइप से दे सकते हैं। जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया उसके अंदर ए के साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, इस एग्जाम्पल के अंदर ए बी और सी के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। Section 124 of Indian contract act है वो इसको गवर्न करती है। उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, a contract by which one party promises to save the other from loss caused by him by the conduct of the promisor himself or by the conduct of any other person is a called contract of indemnity. या तो जो प्रोमिसर है उसकी खुद की वजह से या किसी थर्ड पार्टी की अदर पर्सन की वजह से कोई लॉस होता है तो उसको सफर करते हैं। एक कोर्ट केस हुआ है State Bank of India versus, ये मिसप्लेस हो गए हैं, मिस टाइपिंग है यहाँ पर, State Bank of India versus Premdas. इसके अंदर क्या जो कोर्ट में जो डिसाइड हुआ है वो क्या हुआ है कि जो गारंटर होता है वो Indemnity Contract के अंदर कवर होगा। गारंटर जो बैंक के अंदर जो गारंटर आप समझते हैं कि अगर मान लो कोई पार्टी लोन लेती है तो बैंक एक गारंटर मांगता है कोई थर्ड पर्सन को कि इन केस अगर मान लो मिस्टर ए है वो लोन नहीं चुका पाता है तो उस कंडीशन में जो थर्ड पार्टी है वो गारंटी देती है कि ठीक है ए नहीं चुकाता तो मैं इसका लोन का रीपेमेंट करूंगा। तो ये जो थर्ड पर्सन जो गारंटर होता है वो गारंटी देता है, तो उसके बाद वो जो गारंटी जो गारंटर और बैंक के बीच में जो है वो एक Indemnity Contract होता है। अगर लोन वो पे नहीं कर पाता तो गारंटर उसको पे करेगा। एक है New India Assurance Company Ltd, ये भी एक कोर्ट केस है versus State of Trading Corporation Of India. All the contracts of insurance except the life insurance is cover under indemnity contract. Court में ये डिसाइड हुआ था कि एलआईसी और मेडिक्लेम जो इंश्योरेंस है वो भी इसके अंदर कवर नहीं होता, तो दोनों जो इंश्योरेंस है वो कवर नहीं होते, बाकी सारे जितने भी इंश्योरेंस के कॉन्ट्रैक्ट है वो Indemnity Contract में कवर होते हैं। अब इसके जो Essential elements क्या है Indemnity Contract के, Contract of Indemnity के Essential elements, इसमें कम से कम दो पार्टी होनी चाहिए। ठीक है, दो पार्टी के बिना तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा। दो पार्टी कौन कौन सी होती है उसमें, एक तो प्रोमिसर, प्रोमिसर को दूसरा वर्ड क्या होता है इसका, indemnifier. Indemnifier जो लॉस कंपनसेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो अपने ऊपर लेते हैं वो या तो प्रोमिसर है, वो प्रॉमिस करता है कि ठीक है लॉस हुआ तो मैं आपको कंपनसेट करूंगा, या उसको बोलेंगे Indemnity, indemnifier. ठीक है, सेकंड पार्टी जिसको लॉस में कवर मिलता है उसको क्या बोलते हैं, प्रोमिसी या इंडेमनीफाइड या Indemnity holder. तीन नाम हो सकते हैं उसके, प्रोमिसी, इंडेमनीफाइड और Indemnity holder. तो दो पार्टियां कम से कम होनी चाहिए इसके एसेंशियल जो इसमें एलिमेंट्स के अंदर। सेकंड इसका क्या हो सकता है, प्रोटेक्शन ऑफ लॉस। जो लॉस होगा, जो सब जो लॉस होगा उसमें ये प्रोटेक्शन देता है Indemnity Contract के अंदर कि अगर सेकंड पार्टी को कोई भी लॉस होता है तो उसको, उसको उस लॉस से उसको कवर देता है कि एक contract of indemnity is entered into for the purpose of protecting the promisee from the loss. उसको प्रोटेक्ट करने के पर्पज से उसको एक प्रोटेक्ट, उससे जो प्रॉमिस करता है। The loss may be caused due to the conduct of the promisor, या तो प्रोमिसर की खुद की वजह से या किसी अदर पर पार्टी की वजह से उसको लॉस हो सकता है, तो उस लॉस का प्रोटेक्शन इसके अंदर देता है। ये सेकंड इसका एक एलिमेंट हो गया। थर्ड क्या है, एक्सप्रेस और इम्प्लाइड, या तो राइटिंग में कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है या इम्प्लाइड होता है या कंडक्ट हो सकता है। ठीक है, the contract of indemnity may be express, ठीक है, मेड बाय वर्ड्स या स्पोकन या रिटर्न, कोई भी किसी भी टाइप पे उससे हो सकता है वो कॉन्ट्रैक्ट है, या इम्प्लाइड हो सकता है कि सिचुएशन ऐसे कंपेल कर दे कि भाई इनके बीच में Indemnity Contract हुआ है। ठीक है, ये इसका एसेंशियल इसका एलिमेंट है। उसके अलावा such contracts are based on faith, सारा गुड फेथ के अंदर ये कॉन्ट्रैक्ट होता है।
आगे एसेंशियल ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, जो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड जो भी इसके जो कॉन्ट्रैक्ट है, जो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में जो जो एलिमेंट्स होते हैं वो सारे एलिमेंट्स इस कॉन्ट्रैक्ट में भी होने चाहिए। वो क्या हो सकते हैं, जो कम से कम दो पार्टी होनी चाहिए, ऑफर होना चाहिए, सेकंड पार्टी की एक्सेप्टेंस होनी चाहिए, एक्सेप्ट और उसकी जो कंसेंट है वो फ्री होनी चाहिए, ठीक है, वैलिड ऑब्जेक्ट होना चाहिए। इलीगल ऑब्जेक्ट के लिए अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है तो वो Indemnity Contract में कवर नहीं होता। वैलिड कंसिडरेशन होना चाहिए। तो जो एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में जो एसेंशियल जो एलिमेंट्स होते हैं वो सारे इसके अंदर होने चाहिए। अगर मान लो कोई भी एक इसके अंदर डिफॉल्ट कर जाता है या वैलिड नहीं होता है तो उस कंडीशन में पूरा कॉन्ट्रैक्ट ही इनवैलिड हो जाता है। अगला है number of contracts. In a contract of indemnity there is only one contract that is between the indemnifier and indemnity, indemnified. दो पार्टियों के बीच में ये कॉन्ट्रैक्ट होता है, ठीक है। Contract can be written, oral और कंडक्ट, ये सिंपल बातें हैं। कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। ये सारे कॉन्ट्रैक्ट इसके जो एसेंशियल जो इसके एलिमेंट्स हैं वो हमने डिस्कस किए। अब इसके राइट्स क्या होते हैं, जो Indemnity holder है उसके क्या राइट्स है उसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। Indemnity holder कौन होता है? Indemnity holder होता है जो इंश्योरेंस करवाता है, जो लॉस के लिए अपने आप को कवर करता है, वो Indemnity holder हो गया। तो rights of indemnity holder can also be said the liability of indemnifier. Indemnifier कौन? जो लॉस के लिए कंपनसेट करता है कि भाई ठीक है आपके लॉस की रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं लेता हूं। तो Indemnity holder के जो राइट्स है वो indemnifier के लाइबिलिटीज भी है कि वो पे करेगा, वो रिसीव करेगा, तो एक पार्टी की लाइबिलिटी है, एक पार्टी के राइट्स होते हैं। तो ये सेक्शन 125 में जो Contract Act का है उसमें सारा ये मेंशन किया हुआ है। सबसे पहले है कि जो लॉस हुआ है उस लॉस को वो कवर करने का राइट है उसको, Indemnity holder है वो जितना भी उसको लॉस हुआ है वो सारा उससे indemnifier से लॉस है वो रिकवर करेगा। इसके अलावा उस डैमेज से या जो लॉस हुआ है उससे रिलेटेड कोई भी एक्सपेंसेस अगर उसको पे करने पड़ते हैं, लीगली जो एक्सपेंसेस पे करने पड़ते हैं, वो सारे एक्सपेंसेस किससे रिकवर करेगा? वो Indemnity holder है, वो indemnifier से लॉस रिकवर करेगा। इसके अलावा उस डैमेज के अंदर या फायर एक्सीडेंट या जो भी उसका लॉस है उसके अंदर अगर मान लो कोई सेटलमेंट के अंडर में कोई पेमेंट करना होता है उसको उस सूट से रिलेटेड, तो उस सेटलमेंट में कोई भी एक्सपेंसेस या कोई अमाउंट उसको पे करनी होती है तो वो भी indemnifier से रिकवर करेगा Indemnity holder. तो ये Indemnity holders के ये सारे राइट्स होते हैं।
अब आगे आगे आते हैं कि राइट्स ऑफ indemnifier, जो कंपनसेट कर देगा, लॉस पे कर देगा उसका, जिसको अभी लॉस हुआ है, उसके बाद indemnifier के क्या राइट्स होते हैं उसके ऊपर भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये मैं बता दूं कि जो indemnifier है उसको कॉन्ट्रैक्ट जो एक्ट है उसमें कहीं भी कोई राइट नहीं दे रखे हैं, लीगली ऐसा कोई राइट उसको नहीं दे रखे है कि आपका ये राइट है। लेकिन जो कोर्ट में केसेस गए तो कोर्ट ने जो केस डिसाइड किया है उसके अकॉर्डिंग जो उसके राइट्स है उसके ऊपर हम डिस्कस करते हैं कौन कौन से राइट्स है जो indemnifier के हैं। As we have seen that indemnifier has to compensate indemnity holder, but there is no rights given to indemnifier under the Contract Act, but on the basis of decided court cases we can say the following rights has the indemnifier under the Contract Act. क्या होता है, when the indemnifier has compensated, जो जिस पार्टी को लॉस हुआ है, indemnity holder को जो लॉस हुआ है उसको कंपनसेट कर दिया, किसने कर दिया, indemnifier ने कर दिया। उसके बाद, उसके बाद जितने भी राइट्स हैं, किसके राइट्स, indemnity holder के, वो सारे राइट्स हैं वो indemnifier के ऊपर आ जाएंगे, वो उस राइट्स को है वो indemnifier यूज में लेगा। Which was in possession of the indemnity holder shall be transferred to indemnifier. मैं इसको एग्जाम्पल के साथ आपको बताता हूँ। ए और बी, ए है इसने अपने गोडाउन का इंश्योरेंस करवा रखा था, उस गोडाउन के अंदर फायर एक्सीडेंट हो गया, सारा गुड्स उसका खत्म हो गया। इंश्योरेंस कंपनी ने, जो कंपनी है उसने ए को पेमेंट कर दिया, सपोज टेन लाख रुपीज का गुड्स था, सारा इसने पेमेंट कर दिया। अब जो ए के जितने भी राइट्स हैं, राइट्स कौन से, जो इस गुड्स से रिलेटेड, वो सारे राइट्स किसके पास ट्रांसफर हो जाएंगे, वो ट्रांसफर हो जाएंगे इंश्योरेंस कंपनी के पास। राइट्स कौन से हो सकते हैं कि जो गुड्स है उसकी स्क्रैप वैल्यू होगी कुछ दस लाख का, मान लो उसका गुड्स खत्म हुआ है, हो सकता है उसके अंदर जो उसको रीसेल करें, जो जला हुआ माल है उसको रीसेल करते हैं तो जो स्क्रैप है उसकी एक लाख रुपए के अंदर सेल होता है वो, तो वो एक लाख रुपए के अंदर सेल करने का राइट किसके पास है, वो इंश्योरेंस कंपनी के पास आ जाएगा। क्या ए जितने भी उसके राइट्स है वो सारे ट्रांसफर हो गए इंश्योरेंस कंपनी के पास, तो इंश्योरेंस कंपनी इस गुड्स को वो आगे सेल करेगी, स्क्रैप को सेल करेगी। या सेकंड पार्टी हो सकता है किसी ने जानबूझकर यहाँ पर फायर एक्सीडेंट हुआ है, किसी ने आग लगा दी है, तो उस कंडीशन में मान लो मिस्टर बी है, मिस्टर बी ने इसमें आग लगा दी जानबूझकर, तो उसके बाद जो बी पर कोर्ट केस करेगा वो राइट वैसे तो किसके पास था, ए के पास, लेकिन ए को इंश्योरेंस कंपनी ने पेमेंट कर दिया है सारा। अब वो राइट्स जो केस करने का जो राइट है, जो कोर्ट में जाने का राइट है, वो किसके पास आ गया, इंश्योरेंस कंपनी के पास आ गया। फिर इंश्योरेंस कंपनी अब उससे कंपनसेट करेगी, या जो लीगल प्रोसीडिंग जो कुछ उसके राइट्स है वो ए के जो राइट्स थे वो इंश्योरेंस कंपनी के पास ट्रांसफर हो जाएंगे। When the indemnifier has been compensated to indemnity holder, then all rights which was in possession of indemnity holder shall be transferred to indemnifier. ठीक है जी। The indemnifier shall be able to file a suit against the third party. Third party के अगेंस्ट में अगर कोई सूट करना है तो उस कंडीशन में indemnity holder के जो राइट्स है वो उसके पास चले जाएंगे indemnifier के। अब हो सकता है indemnity holder है उसको सिर्फ टेन लाख रुपीज का लॉस हुआ है, तो जो indemnifier है वो कितने का सूट डालेगा थर्ड पार्टी के ऊपर, वो टेन लाख रुपीज तक, इससे ज़्यादा का वो सूट नहीं डालेगा indemnifier है जो, जितना उसने कंपनसेट किया है उतनी अमाउंट का वो कोर्ट केस करेगा उसके ऊपर ऊपर या रिकवरी करेगा उस थर्ड पार्टी से। The indemnifier shall be able to file a suit against the third party in the name of indemnity holder, indemnity holder के नाम से करेगा, up to the limit to which indemnifier has compensated to indemnity holder. तो ये इसके राइट्स हैं। और क्या राइट हो सकते हैं इसके indemnifier के? The indemnifier shall be entitled to receive the amount of compensation from the third party. Third party के ऊपर indemnifier ने यानी इंश्योरेंस कंपनी, कंपनी ने कोर्ट में सूट फाइल किया, उसके अगेंस्ट में अगर कोई कंपनसेशन उसको मिलता है तो वह indemnifier है उसको रखने का या रिसीव करने के लिए एंटाइटल्ड होगा, ये उसका राइट होगा। Third party, the indemnifier shall be entitled to receive the amount of compensation from the third party up to that limit to which indemnifier has compensated to the indemnity holder. Indemnity holder को जितना उसने कंपनसेट किया, जितना पे किया, उतना वो रिकवर करने के लिए indemnifier एंटाइटल्ड है। अगला क्या राइट है उसका? Indemnifier is entitled to refuse the indemnity holder for that compensation by which, uh, which was arisen from the loss suffered beyond the limit of contract. ये इसके अंदर क्या राइट है? इन केस अगर indemnity holder और indemnifier दोनों के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है, कॉन्ट्रैक्ट क्या हो सकता है? मान लीजिए ए और इंश्योरेंस कंपनी के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है कि गाड़ी सिर्फ आप चलाएंगे, या मैं इसको फायर का, फायर का एग्जांपल लेता हूं। इसके अंदर ए है, उसने अपने गोडाउन का इंश्योरेंस करवा रखा था, ठीक है जी। इंश्योरेंस कंपनी ने कहा कि आपका हम इंश्योरेंस करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, लेकिन जो फायर एक्सटिंग्विशर जो होते हैं, ठीक है, वो एनी टाइम आप इस बिल्डिंग के अंदर रखेंगे, ठीक है, और कोई भी ऐसा ज्वलनशील पदार्थ इसके गोडाउन के अंदर नहीं रखेंगे आप, कोई भी ऐसा, मान लो कोई पेट्रोल है, कोई किरोसिन ऑयल है, कि ये इसके अंदर नहीं रखेंगे। तो ये इनके बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ, तो इसमें दो कंडीशन उसने लगा दी। जब फायर एक्सीडेंट हुआ, फिर इंश्योरेंस कंपनी जब इन्वेस्टिगेशन करती है तो उस टाइम पता चला कि यहाँ पर तो पेट्रोल था इस गोडाउन के अंदर। तो जब पेट्रोल यहाँ पर एक रिफ्यूज कर दिया है कि पेट्रोल आप नहीं रखेंगे या कोई भी ऐसा ज्वलनशील पदार्थ जिसे आग लग जाती है वो आप इस गोडाउन में नहीं रखेंगे, तो उस कंडीशन में, और यहाँ पर इस पार्टी ने रखा है, यहाँ पर पेट्रोल पड़ा था, इन्वेस्टिगेशन में पता चल गया, तो इंश्योरेंस कंपनी है वो इस पार्टी को यानी ए को रिफ्यूज कर सकती है कि अपनी जो कॉन्ट्रैक्ट की एक कंडीशन थी कि आप यहाँ पर कोई पेट्रोल वगैरह या कोई भी ज्वलनशील पदार्थ नहीं रखेंगे और आपने रखा है तो हम, हम आपको कोई कंपनसेशन नहीं देंगे। तो ये भी उस indemnifier का राइट होता है। Indemnifier is entitled to refuse the indemnity holder for that compensation which was arisen from the loss suffered beyond the limit of contract. Contract की लिमिट उसने क्रॉस कर दी और वो लॉस हुआ, तो फिर वो indemnifier रिफ्यूज कर सकता है कि हम कोई आपको पेमेंट नहीं करेंगे। तो ये हमने डिटेल से डिस्कस किया, आप इसकी रीडिंग लगाइए, बार-बार इसको समझिए, मेरा वीडियो दो बार देखिए, तीन बार देखिए। स्टिल अगर मान लो कोई कन्फ्यूजन है आप कमेंट्स में डालिए, मैं उसको एक्सप्लेन करूंगा और उसके आपके जो फंडे हैं वो क्लियर करूंगा। तो thank you, thank you very much for watching my channel. Thank you.